बहुत प्यारी बच्चों, आज जपां पार्ट नंबर तिन महात्मा गांदी जी बारे तो हाड़े नाल विचार सांची करांगे बच्चों महात्मा गांदी जी कौन सन? उनना नू राष्टर पिता केहा जान्दा है? ते क्यों केहा जान्दा है? चलो फिर अपा देख देयां, पढ़ देयां राष्टर पिता महात्मा गांदी दा पूरा ना मोहंदास करमचन्द गांदी सी उनना दा जनम दो अक्तूबर 1839 बीनू गुजरात दे पोरबंदर विच होया जदो उनना दा जनम होया, पार्थ अंग्रेजांदा गुलाम सी गांदी जीने पार्थ नू आजाद करवोंडे, देश्टी अगवाई कित्ती उनना दे विचार बड़े उच्चे दे सुच्चे सन उनना दी कैणी ते करने विच कोई अंतर नही सी उनना दे मन विच किसे तर्म बारे, किसे जात बारे कोई बुरिपाबना नही सी उनना ने सचाई ते अहिंसा दा मार्ग चोणेया अते जीवन पर इस रस्ते ते चल दे रहे अपने महान विचारां करके ही उन महात्मा बणे सारा देश अजवी उनना नू बापु दे नानाल याद करता है गांधी जी जदो छोटे हुन दे सन ता उनना नू हरीश्चंदर नाटक देखन दा मौका मिलेया गांधी जी हरीश्चंदर दे चरितर तो बहुत प्रवावित होई राजा हरीश्चंदर ने अपने मुसीबत पर एदिना विच्वी सचाईदा आसरा ही लेया हरीश्चंदर दे सत्यावादी सुबा आदा गांधी जी दे मानू पर बहुत डूंगा असर होया बच्चो हरीश्चंदर जो सानना उनने अपनी जिन्दगी चकदे चूट नी सी बोलेया उनना बारे बहुत सारियां कहाणियां नाटक पर सिद्धान पूरी जिन्दगी उनने साच बोलेया साच बोलन करके उननना आज भी चाल दाए ते उस्तो बाद वो सोचनली मजबूर होगे कि सारे व्यक्ती हरीश्चंदर वर्गे सत्यावादी क्यों नहीं बन जानते हरीश्चंदर दी सचाई गांदी जी ले प्रेरना सोत बनी इस सचाई दा लड उननने जिन्दगी पर पड़ी रखया उन्ना दा विश्वास सी की साची रब है गांदी जी दे मानते सर्वन दी पित्री पाक्ती दावी पहत परवापया सर्वन एक आग्याकारी पुतर सी उसदे बिर्द नेतर हीन माबाप तीर्थ यातरा करन दी इच्छा राखते सन सर्वन ने अपने माप्यां दी इच्छा पूरी करण ले एक वैंगी बणवाई उसने अपने माप्यानू वैंगी विच बिठाया ते तीर्था दे चल पया गांधी जी मातापिता दी सेवानू परमतार मांदे सान उन्ना दा माताची के बच्चयानू माह पुर्षा दिया जीवनिया तो प्रेरना लेनी चाहे दी है जदो गांधी जी स्कूल वीच पड़ दे सन ता उन्ना दे स्कूल वीच एक इंस्पेक्टर न रिखन करनाई उन्ना ने बच्चयान दी ल्याकत पर खण ले शिरेणी वीच वदे आर्थियानू कुझ शब्द जोड लेखन लेके हा गांधी जी ने पांच शब्द जोडा विचों एक शब्द जोड गल्त लिख्या उन्ना ने अधिया आपकदे नाल दे सहपाटी दे ठीक शब्द जोड़ दी नकल करन दा इशारा किता ता जो उहो अपनी गल्ते ठीक कर लेण पर उन्ना ने अजिहा ना किता गांधी जी ने बच्चपन विच्छी महसूस कर ले आसी कि नकल करना ठीक नहीं नकल करके असी अपने आपनू तोखा देंदे हां गांधी जी अपने असुला दे पड़े पके सान अते दिरिड इरादा रखते सान जदु गांधी जी उच्च सिख्याली इंगलैंड जान लगे ता उन्ना दी माता ने वचन लेया कि उखो कदे वी मास ते श्राब दा सेवन ने करन गे गांधी जी कदे वी अपने इस वचन तो थिड़के नहीं उन्ना ने अपने दोस्ता मित्रा दे कहन ते कदे श्राब अते मास दा सेवन ने किता गांधी जी ने अपने कोल तिन बांदरा दिया मूरता रख्या हो या सन इक बांदर ने अपने मूँते हाथ रख्या होया सी दुझे ने अपनिया अखाते हाथ रख्या होया सी अते तीजे बांदर ने अपने कन्ना दे हाथ रख्या होया सी पहला बांदर किसे ली बुराई ना पोलन दा संदेश दिन्दा है, दुज्जा बुर्याई ना देखन दा संदेश दिन्दा है, तीज्जा बांदर बुर्याई ना सुन दा संदेश दिन्दा है गांधी जी देसे दा अंतवी इस परकार देही सन ओपार जीवन किसे दे दोश सुन देखन जा पोलनली त्यार नहीं होए गांधी जी ने देशनु अजाद क्रोणली अहिंसादा मार्ग चुनेया उन्नाने सत्या ग्रे किते वी देशी वस्तांदा त्या किता अते देशी वस्तां वर्तन दा अंदोलन चलाया अपने एन्ना गुणा करके ही गांधी जीनु सफलता प्राप्त हुई उन्नाने लोकांदे दिलांदे राज किता, निर्चवार्थ देश्दी सेवा करके राष्ट्रपिता होंदा मान प्राप्त किता गांधी जी दियां नितियानु होन सारा विश्व मान सम्मान दे रहा है उन्नानु विश्वपद्दर ते अहिंसावादी होन्दा मान देन्दा है उन्नानी जनमिती दो अक्तूबर नू संयूकत रास्टर वल्लों को मांतरी अहिंसादिवस्वजों मनोना अयलान्या गया है गांदी जी पार्थ दा चनन मुनाराःन सानोना दे पूर्णए ते चलना चाहिदा है पाइपूर्णए ते राहते जरूर चलना चाहिदा है इस दे नालसी सोखेर अने साथा जीवन वी सोखाळा रहें दा है बच्चों मेंनू पताया कि तो अनू सारा पार्थ समझ आ गया चलो फिर अप्पा कुछ प्रशन उत्र पुछे महात्मा गांधी जीदा पूराना की है दस्सों बच्चों महात्मा गांधी जीदा पूराना की है महात्मा गांधी जी दा पूराना मोहन दास कारमचंद गांधी जी है बच्यों पनु किसे गाइड़ दी जरूर्त नी हुंदी जिस्तरां तो आड़े प्रेशन लगातार चाल देने ऐसे तरां उत्तरवी तो आड़े पार्टे विच लगातार ही चाल देने महात्मा गांधी जी ने केडा मार्ग चोणे आसी बच्चो महात्मा गांधी जी ने साच दा अहींसा दा मार्ग चोणे आसी उस्तो बाद महात्मा गांधी जी ने बचपन वीच केडा नाटक देख्या आसी अते उन्ना दे मानुते उस नाटक दा के हो जे अपर वापया सी अपपा देखे बच्चे जो दो बहुत चोटे सन ता उन्ना ने हरीश्चंदर नाटक देख्या सी मतलब हरीश्चंदर राजा कौन सन जो हमेशा साच बोल दे सान उन्ना दे मांतेज दा बहुत गैरा असर पया ते उन्ना ने एहे प्राण कार लेया सी वियो सारी जिंदगी ही साच दे राते चलन गे मतलब साच नूँ हो राब केंदे हुन दे सान वो देख दे सान की मसीपता दे विच्वी राजा हरीश्चंदर ने जो साच दा मार्ग ने सी छड़ेया अगे बच्वो महात्मा गांधी जी ने बचपन वीचे केड़ा नाटक देख्या सी पता लग्या पनू उस्तो बाद गांधी जी दे मानो उत्ते सर्वन दी पितरी पाक्ती दा की आसर पया सी बच्वो जड्र शर्वन सी ना वो अपने मातापिता नों बहुत पयार कार दा सी ते उन्नानू यात्रा कर दे मातापिता अन्ने सान्ना नून यात्रा ग्र South लेये हो इक व्यांगी त्यार किति सी मतलु जड़ी मोड़्डेया ते तकड़ी नुम मजिस्तर आपणी तकड़ी हुन दिया न उस तरा मतलब दोननोँ पासे टोकरे बानके ओनानों बठाया सी होते ते आप चुक के मतलव ओनानों यातरा करवाई सी बहुत सेवाकर्धा हुन दा सी ते गांधी जी दे मानते सर्वन दी पितरीपाक्ती दा पहुत प्रवापया सर्वन इक आग्याकारी पुत्तर सी उस दे बिर्द नेत्र हीन मावाप तीर्थ यात्रा करंदी इच्छा राख दिसान सर्वन ने अपने मापयां दी इच्छा पूरी करंदी इक व्यांगी बनवाई उसने अपने मापयांनु व्यांगी विच बिठाया ते तीर्था दे चालपया गांधी जी दे माता पिता दी सेवा करंदे पावोथों पैदा होई उन्ना बारे सुनके ते सारी जिन्दगी उन्ना ने एहे प्रण किता ते मापयां दी बहुत सेवा किती ओ केंदे सान की बच्चा नुए होजे महापुर्शा दी जो जीवनी है उस्तो प्रेरना लेनी चाहे दी है उस्तो बाद बच्चो गांधी जीने स्कूल वीचे नकल क्यों ना किती क्योंक्यों हो नकल नुँ वदियानी सी समझ दे ओ हमेशा सच दा साथ दिन दे सन ते इस्तो अगले पैरे दे वीचे यह बच्चो बीजी में उन्ना ते इंस्पेक्टर बच्चानु पर्खन वास्ते आये सीगे ते फिर अध्या अपक्निक केहासी वीचे नकल करलो परो ना ये नकल नहीं सीखीती ते ओ नकल दा साथ नहीं सी देना चोंदे क्योंक्यों अउन्ना दा मतलब सी के नकल करके सी अपने आपनु ही तोखा देंदे हम महात्मा गांधी जी ने अपनी मानू केडा वचन दित्ता सी बच्चो जदो गांधी जी पढ़नली इंगलेंड जान लग्ये सान न ते उन्हादी माता जी ने उन्हान कहा सी वियोः किसे परकार दे नशे पाव मास शराब दा सेवन नहीं करन गे ता गांधी जी ने उन्हान वचन दित्ता सी वियोः कदे वी मास शराब दा सेवन नहीं करन गे ते उस्ते पक्के वी रहो ना दे दोस्ता मित्रा ने बहुत के हासी पर उन्हान ने कदे वी इस्ता सेवन नहीं सिखिता फिर उस्तो बाद आगया महात्मा गांदी जी दे तिन बांदर की सिख्या दिन्दे हन पहला बांदर किसे लिए बुरा ना बोलन दा संदेश दिन्दा है दुझ्जा बुर्याई ना देखन दा संदेश दिन्दा है तिज्जा बांदर बुर्याई ना सुन दा संदेश दिन्दा है मतलब उना ते जड़े हाथ ने पहले बांदर दे मूते रखे होई ने दुझे बांदर दे जी में कहेंदा है बुराई ना देखन अखा दे रखे होई ने तीजे ते बुराई ना सुन करना दे रखे होई ने भी मतलब पानू बुरे कम बुरे गल्ला नहीं सुननियां चाहिए दियां ते बुरे कम नहीं करने चाहिए दे उस्तो बाद आगे बच्चो खाली था मा बच्छो पहली जो खाली था है गांधी जी दे विचार बड़े की सन गांधी जी दे विचार बड़े ही उच्चे दे सुच्चे सन फिर उस्तो बाद उन्यत विश्वास सी की साच ही रब है गांधी जी माता पिता दी सेवा नो पर्म तरमान दे सन बाद बच्यों, गांधी जी आपने असुल्ला दे बड़े पक्के सान। अगली, गांधी जीने देशनु अजाद क्रोंडी, कि दा मार्ग चोने आसी, अहिंसा दा मार्ग चोने आसी। उस्तो बाद बच्यों आगे आपने वाकां विच बार्तों। शबद्धिते होईने अपन। पहला अहिंसा, गांधी जीने देशनु अजाद क्रोंडी, अहिंसा दा मार्ग चोने आसी। मुसीबत, राजा हरिश्चंदर ने बहुत मुसीबत दे समय विच्वी साचदा साथ नहीं चड़्या। गुलाम, अंग्रेजा ने अपनू बहुत देर गुलाम बनाया सी। उस्तवाद वैंगी, शर्वन ने अपने माता पितानू यात्रा करोंडली वैंगी बनायी। सहपाटी, गांधी जी अपने सहपाटीया नाल मिलके रेंदे सन। सहपाटी की उन्देने बच्चो तो अडेनल पड़न वड़े। अधे आपका, तान्नू अधे आपका दास सतिकार करना चाहीता है। ठीक है ना। उस्तो बाद आगया बच्चो विरोधिश अबद, हिंसा, अहिंसा, स्वार्थ, नेट स्वार्थ मतलब मतलब नू कहने अपका, विदेशी, देशी। ठीक है बच्चो, मैंने ये कीए ना कि तो अन्वे पूरा समझायाए। ते सोनना ते समझान लेतो अड़ा पहत तान्वाद, ते तुसी वी किसीना लड़ाई नी कारनी, ते साच दे राते तुर नाए। इस नाड़तोंनों कदेवी मसीबता नई आणगियाँ, जे आणगियाँ वी ता ओहो तुसी बड़ी द्रेटता नाढ़, पूरे होसले नाढ़ोंना दा समझान करोंगे। तान्वाद, तान्वाद, तान्वाद.